आपका एक और फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पर तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिसकाश करूंगा के रिडिट जाए परस्टनल लॉन अप्लिकेशन से हम किस तरीके से घर बैठे परस्टनल लॉन के लिए अपलाई कर सकते हैं इ इस में हम लोग देखेंगे कि इस लॉन अप्लिकेशन से लॉन लेने के लिए क्या-कया डॉकामेंट की जोरत पढ़ती है कितना रेट उप इंट्रेस्ट है कितने दिनों के लिए यह लॉन पर भाइट करता है साती साथ इसमें लॉन लेने के लिए आपका सिबिल इसकोर क् कम्पलीट एक टूजट के रिडिस जैश परस्टनल लोन अपलीकेशन के रिडियार्डिंग हम लोग देखने वाले तो सबसे पहले इसके बाउट वाले सेक्षिन में देखते हैं अबाउट इस अपलीकेशन में तो यह आपको प्रस्टनल लोन के बीच पर प्रवाइट करता 62 से पंदरा दिन के लिए परसेसिंग फिस जीरो परसंट से लेकर के धाई परसंट के बीच में अब इसका हम लोग एक नोट साइब का देखते हैं और हर्ची समझते हैं कि इसमें जो है लॉन इमाउंट यह आपको प्रभाइट करता है एक हजार से दो लाग के बीच में इंटेस्ट रेट जो रहता है 0% से 30% के बीच में रहता है और टेंजर जो आपको मिलता है वो 62 दिन से लेकर के 15 मन तक के बीच में आपको रिपायमेंट टाइम मिलता है अब हम लोग इसके और भी सेक्शन में जाते हैं और हर चीज अच्छे से समझते हैं यह जो क्रेडिट जाए प्रस्नल लोन अप्लिकेशन है इसी के बारे हम कंप्लीट अभी आपके साथ डिसकस कर रहे हैं और यह एक NBFC से राइस्टेट कंपनी है इसमें किसी प्रकार के धो बिभी सेंट पर्सेसिंस जो है 1250 रुप्याउ निव कस्टमर अउंबोर्डिंग फीज इसे 200 रुप्या का जीसटी और पर्सेसिंस ऑन और ऐसे 1581 रुप्या टोटल इंट्रेस जो है 590 रूपिया, इमाई जो पड़ेगा वो 4632 रुपया एप्रोक्स जो आपका इंट्रेस्ट है 23.2 परसेट यानि कि आपका जो लेन अमाउंट 50,000 का जो एप्रूब हुआ है तो आपके बेंक अकांट में डिस्टिब्यूट करेगा 49,280 रुपया आपको टोटल रिपेमेंट करना है 55,581 रुपया यानि कि आप 50,000 का आपका एप्रूब हुआ है तो बेंक अकांट में 48,280 रुपया मिलेगा और आपको रिपेमेंट करना पड़ेगा 55,581 रुपया अब इसकी फीचर्स के हम लोग बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं इसको हम लोग किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं सबसे पहले आपको क्रेड़ या अप्लिकेशन प्लेय स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि फिरी आप कोस्ट है दुसरे में आपको register and create a new account आपको सबसे पहले एक register करना पड़ेगा और new account create करना पड़ेगा उसके अब आपको basic information भरना है और submit कर देना है application को यहाँ पर तीन step हम लोग नें discuss किया चौथा step जो आपका basic information के अंदर आपको अधार कार्ड और pen card की जोरत पड़ेगी यह चीज़ आप अपने धियान में लेकर चलेंगे और आप जो अपना mobile नमबर देंगे वो देंगे तो हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजएगा तो फिर मिलते हैं